दोस्तों, जैसे ही हम किसी बैंक में अपना फुल KYC कंप्लीट करवा लेते हैं, हमें लगता है कि हमारा फुल KYC लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो चुका है और अब हमें कभी भी KYC करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको समय-समय पर KYC करवाने की ज़रूरत पड़ेगी। किसी भी बैंक के अगर आप खाता धारक हैं, KYC update एक बार फिर से आपको करवाना पड़ सकता है। कैसे, आज के इस वीडियो में बात करेंगे क्या है rbi की guidelines KYC को लेकर, डिटेल्स में समझेंगे आज के इस वीडियो में, तो इसलिए वीडियो को ध्यान से पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले आपको बता दें कि पहले जो है KYC verification 10 वर्षों पे हुआ करती थी, लेकिन rbi की जो नई guidelines 2021 में आई है उसके मुताबिक अब जो है बैंक तय करेगी कि किस कस्टमर्स के अकाउंट की KYC verification वो कितने दिन पे करेगी। और इसको लेकर बैंक ने यहाँ पर तय किया है कस्टमर वाइज कि जिन कस्टमर्स के अकाउंट हाई रिस्क पे हैं उनका 2 साल पे KYC verification होगा और जिनके जो मीडियम रिस्क पे हैं उनका KYC verification 8 साल पे और जो लोग लो रिस्क पे हैं उनका KYC verification 10 साल पे किया जाएगा। अब कैसे पता चलेगा कि आप हाई रिस्क पे हैं, मीडियम रिस्क पे हैं या फिर लो रिस्क पे? तो ये बैंक तय करती है कि आप जो है किस रिस्क पे है और उसी हिसाब से आपके अकाउंट में KYC के अपडेट के लिए आपके अकाउंट को फ्रीज़ कर दिया जाता है। जैसे ही आपकी KYC, जैसे मान लो कि आपका अकाउंट जो है वो हाई रिस्क पे है और ऐसे में आपने 2 साल के अंदर फिर से KYC update नहीं करवाई है, तो ऐसे में आपके अकाउंट को फ्रीज़ कर देगा वो बैंक और उसके बाद जब आप KYC करवाएंगे उसके बाद ही आपका अकाउंट फिर से चालू होगा। हालांकि उसमें पैसे आते रहेंगे, बस विड्रॉल आप नहीं कर पाइएगा। तो जिस दिन से आपको लगे कि विड्रॉल नहीं हो रही है किसी भी माध्यम से, चाहे एटीएम हो, ऑनलाइन हो या फिर यूपीआई, तो आप समझ लीजिए कि आपके अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है। और इसका सीधा उदाहरण स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में देखा जा सकता है। sbi में बहुत ऐसे कस्टमर्स हैं जिनके अकाउंट को फ्रीज कर दिया गया है और आपको अब जो है KYC verification करानी होगी बैंक में जाकर। हालांकि sbi के कस्टमर है तो घर बैठे आप कर सकते हैं, वीडियो मैंने चैनल पर डाल दी है। बाकी बैंकों के बारे में मुझे उतनी जानकारी नहीं कि आप किस तरीके से कर सकते हैं, लेकिन इतना बात तो कंफर्म है कि किसी भी बैंक में आप KYC verification branch जाके काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। अब दोस्तों, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम कभी ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो वहाँ पर अपना KYC documents जब तक आप नहीं देते हैं तब तक वो जो है अकाउंट ओपन ही नहीं होता है और उसके बाद वीडियो KYC अब होती है और उसके बाद ही आपका अकाउंट ओपन किया जाता है। लेकिन इस परिस्थिति में अगर आपने अपनी KYC documents नहीं ओपन की है अकाउंट, फिर भी बैंक आपसे समय-समय पर KYC verification के लिए आपको कह सकता है, क्योंकि rbi की नई गाइडलाइन है, आपको फ्रॉड से रोकने के लिए समय-समय पर KYC करना ज़रूरी है। और बैंक तय करेगी कि किन कस्टमर्स के कितने दिन पर वो KYC verification करेगी। वो अकाउंट वाइज डिपेंड करता है कि किस कैटेगरी का आपका अकाउंट है।
तो इस टाइप से जो है यहाँ पर किसी भी बैंक के खाता धारक हैं आप, तो अब जो है आपको पीरियोडिकली यानी कि समय समय पर कहीं ना कहीं KYC करने की ज़रूरत होगी। इसी शॉर्ट अपडेट के लिए मैंने ये वीडियो दे दी है, ताकि अगर आपका पैसा किसी भी तरीके से विड्रॉल नहीं हो रहा है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि पैसा अगर उस पर आ रहा है तो आपके अकाउंट में फ्रीज लग चुका है। KYC update ना होने की वजह से बैंक में जाइए, अपडेट करवाइए, फिर आपका अकाउंट चालू हो जाएगा। आपके भी किसी भी दोस्त, रिलेटिव्स या फिर कहीं आपके अकाउंट में कुछ इस तरह की इशू आई है तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। आज के वीडियो बस इतना ही। ये थी एक शॉर्ट अपडेट KYC verification को लेकर। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.